नमस्कार दोस्तों, AMT Classes पर आपका स्वागत है। आप में से बहुत लोग कहते हैं कि थोड़ा बुक पढ़ाइए और बुक से भी कुछ कराइए। तो बेसिक हिंदी की 60 वीडियो की मात्राओं का कोर्स मैंने सब कुछ कराया हुआ है और आज से इस चैनल पर क्लास वन से मैं चीज़ों को, बुक को सॉल्व कराने की कोशिश करूँगा, आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा। ये बुक Ncert class1 की बुक है और उसका पहला आज हम पाठ कर रहे हैं। अगर आपको ऐसी पीडीएफ बुक चाहिए तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं क्ला Ncert class one PDF file, तो आपको फ्री में ये फाइल मिल जाएगी। तो जिन लोगों को इन चीज़ों का ज्ञान है वो लोग ईजिली गूगल पर जाकर ले सकते हैं। अब मैं इसमें आपको पढ़ाऊंगा और इसकी एक्सरसाइज कराऊंगा। तो चलिए पहले हम पहला चैप्टर पढ़ते हैं, झूला। पहला चैप्टर क्या है हमारा, पहला पाठ क्या है, झूला। तो मेरे साथ साथ पढ़ेंगे और पढ़ने लिखने की कोशिश करेंगे। जो भी आपने मेरी मात्राओं में सीखा है उन चीज़ों को आप आजमाएंगे कि बुक की पढ़ाई क्या कहती है, पाठ्यक्रम क्या कहता है। और यह हमारे सरकार द्वारा बनाया गया पाठ्यक्रम है, इस पर तो कोई शक ही नहीं है। अम्मा आज लगा दे झूला, अम्मा आज लगा दे झूला, इस झूले पर मैं झूलूंगा, इस झूले पर मैं झूलूंगा, इस पर चढ़कर, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर, आसमान को मैं छू लूँगा, आसमान को मैं छू लूँगा। ठीक, ये तो एक पढ़ने का तरीका हो गया। अब इसको थोड़ा सा जैसे हम कविता को पढ़ते हैं वैसे पढ़ के मैं बताता हूँ। अम्मा आज लगा दे झूला, इस झूले पर मैं झूलूंगा, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर आसमान को मैं छू लूँगा। तो पहला हमारा ये पहला पैराग्राफ जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं हम। झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता, इस झूले पर बड़ा मजा है, चल दिल्ली ले चल कलकत्ता। देखिए कितने बिल्कुल आसान शब्द थे और ये क्लास वन की बुक से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं क्लास वन में बच्चों को कैसे पढ़ाया जाता है। बच्चों को छोटी-छोटी कविताएं, कहानियाँ कराने का ये मकसद होता है कि वो बच्चे याद रख सकें चीज़ों को। जैसे छोटी कहानी आप बहुत ईजिली याद कर सकते हैं, अगर आप पाँच बार छः बार पढ़ेंगे तो पूरी कविता आप बहुत अच्छे से याद कर सकते हैं। झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता, इस झूले पर बड़ा मज़ा है, चल दिल्ली ले चल कलकत्ता। झूल रही है नीचे की धरती, उड़ चल उड़ चल उड़ चल उड़ चल, बरस रहा है रिमझिम रिमझिम, उड़कर मैं लूटू दल बादल।
झूल रही है नीचे की धरती, उड़चल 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 उड़चल, बरस रहा है रिमझिम रिमझिम, उड़कर मैं लूटूं दल बदल। अभी इस पैराग्राफ में आपको समझ नहीं आया होगा तो इस पैराग्राफ को मैं समझा देता हूँ। जब बच्चा झूले पे झूलने लगता है और ऊपर नीचे जाने लगता है, जब झूला आगे पीछे, ये झूला आगे और पीछे की तरफ जाने लगता है, तो बच्चे को कैसे लगता है कि मैं बिल्कुल आसमान की तरफ जा रहा हूँ, मैं धरती की तरफ उड़ कर आ रहा हूँ। तो ये क्या कह रहा है, जब झूला ऊपर की तरफ जाता है तो उड़ चल उड़ चल और ऊपर चल और ऊपर चल। और फिर क्या कह रहा है कि बरस रहा है रिमझिम रिमझिम, जो बादल की वर्षा हो रही है, ऊपर से पानी जो गिर रहा है, तो बद-, बरस रहा है रिमझिम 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 बारिश हो रही है, उड़कर मैं लूटूं दल बादल। तो ये क्या कह रहा है कि इतनी ऊंची इसको उड़ा कि मैं बादल तक जाऊं और पूरा बादल को मैं दल बदल दूं, ठीक, मतलब पूरा ऊपर तक मेरे को ले चल ताकि मैं रिमझिम को पकड़ सकूं, जो बारिश की बूंदें आ रही है उन्हें मैं पकड़ सकूं। तो ये पूरी हमारी कविता थी। तो मैं आशा करूंगा एक बार आप इस कविता को अच्छे से पढ़ेंगे और उसको याद करने की कोशिश करेंगे। ये बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह है और अगर आप इसी तरह से सीखते जाएंगे तो लेवल आपका अप होता रहेगा। अब एक बार फिर से पूरी कविता हम पढ़ लेते हैं। अम्मा आज लगा दे झूला, इस झूले पर मैं झूलूंगा, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर आसमान को मैं छू लूंगा। झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता, इस झूले पर बड़ा मजा है, चल दिल्ली ले चल कलकत्ता। झूल रही है नीचे की धरती, उड़ चल उड़ चल उड़ चल उड़ चल, बरस रहा है रिमझिम रिमझिम, उड़कर मैं लूटूं दल बदल दल बादल। ठीक, तो आगे चलिए अब हम इसके अभ्यास की तरफ बढ़ते हैं। ये कौन, अब आगे का अभ्यास देखते हैं। कह रहा है झूले ही झूले, अलग अलग तरह से हम झूले झूलते हैं। तो इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बताओ इनमें से किन चीज़ों पर तुम झूले की तरह झूल सकते हो। ये बच्चे की समझ बढ़ाने के लिए है। क्या आप टायर पर झूल सकते हैं? बताइए। जी हाँ, बिल्कुल टायर पर झूल सकते हैं। क्या करते हैं, कहीं हम ऐसे रस्सी बांध सकते हैं और फिर उसमें टायर घुसाकर और इसके ऊपर बैठकर या इस पर हाथ पर लटक कर हम झूल सकते हैं। तो टायर से झूल सकते हैं। फाटक पर झूल सकते हैं? जी बिल्कुल, बच्चे यहाँ पर पैर रखकर और फाटक पर भी झूल सकते हैं। झाड़ू पर नहीं झूल सकते, दरी पर नहीं झूल सकते, मेज पर भी नहीं झूल सकते। अच्छे से कुछ बच्चे यहाँ खड़े होकर झूल लेते हैं लेकिन इस पर झूल नहीं सकते। डाली पर तो डाली पर तो बिल्कुल ही झूल झूल सकते हैं, जैसा कि आपको पता है। किसी के पैरों पर बिल्कुल, जैसे आपने बचपन में देखा होगा बच्चे इस पर बैठकर और झूला झूलते हैं, तो इस पर भी झूला झूल सकते हैं। और अलमारी पर, अलमारी पर झूला नहीं झूल सकते। कुछ बच्चे झूलते हैं लेकिन वो गलत बात है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं हम, पैर वाला झूला। अब इस पर से जो ऊपर फोटोज़ हैं, ये जो फोटो देख रहे हैं, इसमें से आपको बताना है अपने अनुसार। अब ये सब बच्चों के अनुसार अलग-अलग हो सकता है। किसी को टायर पर झूलने में बहुत मज़ा आता है तो किसी को डर लगता है, किसी को डाली पर झूलने में बहुत अच्छा लगता है तो किसी को डर लगता है। तो ये बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है।
मुझे इसको खाली स्थान को कहते हैं रिक्त स्थान और इंग्लिश में कहते हैं डैश। मुझे डैश पर झूलने में मज़ा आता है। तो बच्चों को सबसे ज़्यादा किस पर झूलने में मज़ा आता है? फाटक पर। फाटक पर बच्चे बड़े मज़े से झूलते हैं, ठीक है। मतलब सही चीज़ उनको सही नहीं लगती, गलत चीज़ बच्चों को ज़्यादा सही लगती है, तो इसलिए फाटक पर झूलने में बच्चों को सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। मुझे झूलने पर डर लगता है। किस पर झूलने पर बताइए? अलग अलग बच्चों को अलग अलग। मुझे डाली पर झूलने में डर लगता है। जो छोटे बच्चे होते हैं उनको अगर डाली पर छोड़ दो तो उन्हें बहुत डर लगता है डाली पर झूलने में, ठीक है। मुझे डैश पर झूलने पर डांट पड़ती है। किस पर झूलने पर? फाटक पर झूलने पर, क्योंकि फाटक टूट जाता है, बार बार आवाज़ करती है, तो इसलिए घर वाले क्या करते हैं, उसे डांटते रहते हैं बच्चे को। तो चलिए ये अभ्यास भी हो गया हमारा, आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब है तुम इन झूलों पर भी झूले होंगे, इन झूलों को तुमने कहाँ कहाँ देखा है। अब जैसे यहाँ शब्द दिया हुआ है मेला, स्कूल, पार्क, आ, घर का आंगन या बगीचा। अब घर का आंगन कहे या घर का बाहरी किनारा जहाँ पेड़ पौधे लगे होते हैं, कुछ भी हो सकता है, जिसे दलान बोलते हैं शुद्ध हिंदी में। तो आपको ये बोला गया है कि इनमें से बताइए कि आप ऐसे झूले कहाँ कहाँ झूलते हैं, ठीक है। तो ऐसा झूला कहाँ होता है? ये घर के आंगन में होता है। कहाँ? घर के आंगन में, ठीक। और दलान में भी होता है, बाग बगीचे होते हैं तो वहाँ पर भी होता है ये, ठीक है। बट एक एक आंसर सबके लिए रखना है। घर के आंगन में भी हो सकता है, बगीचे में भी हो सकता है, ओके। अब जैसे ऐसा झूला कहाँ पर होता है? ऐसा झूला मेले में होता है, है ना। मेला कहें या मेले कहें, मेले में, ठीक है। ऐसा झूला कहाँ होता है? ये भी घर के आंगन में होता है, तो आप आंगन लिख सकते हैं या घर के आंगन में लिख सकते हैं। ऐसा झूला कहाँ होता है? ऐसा झूला होता है पार्क में। अगर आप शहरों के पार्क में या जहाँ छोटे शहरों में पार्क बने होते हैं वहाँ होते हैं ऐसे झूले। ऐसा झूला कहाँ होता है? मेले में। ये तो आपको मेले में ही देखने को मिलता है। ये मेले में देखने को क्यों मिलता है? क्योंकि ये खर्चीला झूला होता है, ठीक है। इसलिए मेले के दिनों में जब बहुत ज़्यादा लोग मेल झूलते हैं, घूमने आते हैं, तभी ये झूले लगाए जाते हैं, ठीक है। और ऐसा झूला आपको कहाँ देखने को मिलता है? पार्क में, ठीक। अब झूले से झूले से सुहानी को क्या-क्या दिख रहा होगा? अगर वो पार्क में है तो क्या-क्या दिख रहा होगा? दूर तक पेड़ पौधे दिखाई दे रहे होंगे, पक्षी दिखाई दे रहे होंगे, अलग-अलग चिड़ियाँ, दूर गांव दिखाई दे रहा होगा, शायद छोटे छोटे मोटे पहाड़ दिखाई दे रहे होंगे, या कहें तो नदियाँ दिखाई दे रही होगी जहाँ भी बच्चा झूल रहा होगा। तो ऐसा ही बच्चे की समझ को देखने के लिए ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब ये एक चित्र है, यहाँ भी बच्चे अलग-अलग तरह से खेल रहे हैं। और आगे अभ्यास देखते हैं इस चैप्टर में क्या है। अब ये कह रहा है मिलाने के लिए कि ये चित्र बने हुए हैं और मिलाइए। तो अगर आपने शुरुआत से चीज़ों को देखा है तो यहाँ बहुत अच्छे से आपका अभ्यास हो जाता है। बहुत लोग कहते हैं कि सरकारी स्कूल में अच्छे से पढ़ाई नहीं होती। जी, पढ़ाई और उनकी बुक्स बेस्ट है अगर उसको सही ढंग से पढ़ाया जाए। अगर आप अपने बच्चे को ध्यान से चीज़ों को करेंगे या आप करने की कोशिश करेंगे तो सब चीज़ें बहुत अच्छे से कर सकते हैं। ये क्या बना? ठेला, ठेला। तो ठेला क्या होता है? ये हमारा ठेला है। झूला कौन सा है इसमें से? ये झूला है। पेड़ कौन सा है? ये पेड़ है। गठरी कौन सी है? तो ये गठरी है। बहुत इजी था, ठीक।
अब इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं हम कि इस क्वेश्चन में क्या है। खाली जगह भरो और फिर छुपने की इन जगहों पर बच्चों के चित्र बनाओ। ठीक है, खाली जगह भरो और फिर छुपने की इन जगहों पर बच्चों के चित्र बनाओ। ठीक है, अब जैसे यहाँ कहाँ पीछे बनेगा तो पेड़ के पीछे बच्चा छिपेगा, यहाँ कहाँ बनेगा तो मेज के नीचे बच्चा छुपेगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर बच्चा बैठेगा तो मेज के नीचे छुप जाएगा। यहाँ किसके नीचे बैठेगा तो चारपाई के, इसको चारपाई भी बोला जाता है, इसको खाट भी बोला जाता है, तो आप अपने हिसाब से कुछ भी बोल सकते हैं। और अलग-अलग जगहों पर और भी कुछ बोला जाता होगा। यहाँ किसके पीछे छिपेगा तो झाड़ी के पीछे छिपेगा। ठीक है, इसके पीछे यहाँ छिपेगा बच्चा। ठीक, तो ये इसका पहला पार्ट था। ठीक, पकड़न पकड़ाई। अब इसमें पकड़ना है कि कहाँ से किस शब्द से किस वर्ण से क्या होता है। तो ठ से ठेला होता है, म से मछली भी मछली होती है। अब मछली में म भी आता है, छ भी आता है। ठेला में तो और कुछ है नहीं, यहाँ ल है नहीं। ठीक, म से हो गया आपका। न से, न से क्या होता है, नल होता है, है ना। और अनार बोलेंगे तो उसमें भी होगा। अ से क्या होता है, अ से अनार होता है और अ से अलमारी होती है। फिर छ से क्या होता है, मछली भी होती है और यहाँ से छतरी भी होती है। ठीक है, अब यहाँ पे हमने ये सीख लिया। इसके बाद क्या कह रहा है, लास्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, ऊपर बनी चीज़ों के नाम व उनके अक्ष, उनके उन अक्षरों के नीचे लिख लिखो जो उनमें आते हैं। जैसे ठ से ऊपर क्या क्या हमने पढ़ा था, ठ से हमने क्या क्या चीज़ देखी, या उससे अलग वाक्य भी आप बना सकते हैं। तो लिखिए कुछ कुछ शब्द जो आपने वहाँ से करे। जैसे हमने सबसे पहले क्या देखा, ठेला। उसके बाद गठरी, ग ठ री, गठरी भी देखी थी, जो ये गठरी थी हमारी। उसके बाद मछली थी, और क्या था जिसमें ये शब्द आता हो, छतरी। जैसे छ से जुड़ा हुआ है तो छ शब्द आया, ठ से जुड़ा हुआ है तो ठ आया, ठ आया। अब इसी तरह म से और क्या है इसमें, जैसे यहाँ मछली थी और कोई शब्द और बने तो और क्या था, अलमारी, इसमें भी म आया, तो ये हमारा म वाले वर्ण से क्या आया, म। ठीक है, इसी तरह अ से अनार आया, और अ से और कोई शब्द आया था इसमें ऊपर, हाँ क्या आया था, अलमारी। इसी तरह न से क्या था, न ल, नल था, और एक और था, बताइए क्या था वो, अनार, तो अनार था। तो ये पूरा एक्सरसाइज हमारा हो गया। ये फिर से मैं बता दूं, एनसीईआरटी क्लास फर्स्ट की पहली बुक की पाठ एक है, ठीक, जिसका पहला चैप्टर क्या था, झूला। तो ये पूरा पाठ हमने पढ़ा है और इसके आंसरों को किया है। अब ये वीडियो आपको कैसी लगी और क्या आप चाहते हैं कि इस तरह की और वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं, या ये बहुत ही बच्चों वाला हो गया। बच्चों वाला होने का मतलब क्या है, समझ तो बच्चों के काम से ही आएगी। अगर आप हिंदी को अच्छे पढ़ रहे हैं, अच्छे से करेंगे, तो ये चीज़ें बहुत बेनिफिट देगी आपको। मात्राओं को पढ़ते रहना, उन चीज़ों को करते रहना, वो क्या होता है, वो एक तरह की ट्रेनिंग हो गई। लेकिन ये चीज़ें क्या है, ये व्यवहारिक ज्ञान है, इससे व्यवहार का ज्ञान आता है, आप चीज़ों को पकड़ पाते हैं, कर पाते हैं। तो मुझे आशा है ये वीडियो आपके लिए बेस्ट होगी, भले ही पहली क्लास के बच्चों की बुक से बनाई गई हो, बट ये बुक आप, ये चीज़ें आपके लिए बहुत बेस्ट होगी। अगर आप इस तरह की बुक लेना चाहते हैं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं N C E R T N C E R T class one Hindi book और उसके बाद उसके आगे पीडीएफ लिख दीजिएगा। तो ये पूरी बुक का आपको मिल जाएगा, पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन, अलग अलग पार्ट के हिसाब से। तो आप इस पूरे को अभ्यास कर सकते हैं। वैसे जब मैं पूरी वीडियो में आपको करा रहा हूँ तो सारी चीज़ें पता ही चल गई होंगी आपको। या आप मार्केट से क्लास फर्स्ट की रिमझिम बुक ले सकते हैं जो कि रुपीज़ सेवेंटी फाइव की होगी। अगर बुक ले लेंगे तो ज़्यादा सिक्सटी फाइव की होगी। ये बहुत ही बढ़िया रहेगी आपके लिए। पैंसठ रुपये की ये बुक मिलेगी, आप लोकल मार्केट से ले सकते हैं। अगर नहीं लेंगे तब, अगर पुरानी आप लेते हैं तो पुरानी ये आधे रेटों पे मिल जाएगी, चालीस रुपये में आपको मिल जाएगी। तो अगर इतना इन्वेस्ट कर सकते हैं, इतना रुपया खर्च कर सकते हैं आप, तो इस बुक को भी खरीद सकते हैं। ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर इसी तरह से इंग्लिश आप सीखना चाहते हैं तो हमारे आसान विद आदित्य चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। शुरू से हिंदी मात्राएँ, इंग्लिश पढ़ना लिखना और मैथ की बेसिक ज़ीरो लेवल से वीडियोस नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो मेरे AMT Classes चैनल को और आसान विद आदित्य चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह की फ्री वीडियोस यूट्यूब पर डालता रहूं और आप लोग इसी तरह आगे सीखते रहें और आगे बढ़ते रहें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।